सब्सक्राइब करें Homemade Crafting को और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।
हेलो फ्रेंड्स, Homemade Crafting में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको 3 साल की बेबी गर्ल्स के लिए जैकेट बनाना बताऊंगी, कैसे बनाते हैं। ये मैंने 2 कलर्स की ऊन ली है और ये मैंने 7 नंबर का क्रोशिया लिया है। देखिए, सबसे पहले मैं ये ब्लू कलर लेती हूँ। इस तरह से मैं ये नोट बांधती हूँ। देखिए, मैंने ये नोट बांध दी है। अब मैं चेन बनाऊंगी। चेन जैकेट में मैं 72 चेन बनाऊंगी। देखिए, इस तरह से मैं बनाती हूँ चेन। देखिए, इस तरह से ही ये पूरी चेन बनानी है। देखिए, अब मैंने ये चेन बना ली है 72 चेन। देखिए, इस तरह से ये बनाई है। अब मैं ये 3 चेन एक्स्ट्रा लूँगी, 1 2 और ये 3 चेन एक्स्ट्रा लेने के बाद फिर इसमें मैं 1 2 3 4 4 की चेन छोड़ने के बाद फिर मैं 5th में डालूंगी डबल क्रोशिया। देखिए, इस तरह से। देखिए, मैंने ये डबल क्रोशिया डाल दी है। देखिए, फिर अगले में भी डबल क्रोशिया डालनी है। मैं इसमें 11 डबल क्रोशिया डालूंगी फ्रंट में जैकेट के। देखिए, इस तरह से ही ये डबल क्रोशिया डालने हैं। देखिए, मैंने ये 11 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं, 11। अब मैं 1 की चेन लूँगी इस तरह से और फिर अगले में ये सिंगल डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए, ये देखिए we stitch बन गया है यहाँ पर। देखिए, इसको जाली भी कहते हैं। ये मैंने जैकेट में अब जाली डाल दी है। अब स्लीव्स में मैं 14 डबल क्रोशिया डालूंगी।
देखिए मैं आपको ये टेबल बताती हूँ। इस तरह से मैंने जैकेट की टेबल बनाई है। ये देखिए, ये मैंने 3 साल की बेबी की जैकेट के लिए टेबल बनाई है। देखिए फ्रंट में मैंने 11 रखे हैं, 11, और स्लीव्स में 14 और बैक में 22 और फिर स्लीव्स में 14 और फिर फ्रंट में 11। इस तरह से मैंने ये करा है। पहले 1 2 3 4 5, मैंने इसको 5 पार्ट्स में डिवाइड किया है जैकेट को। देखिए ये इस तरह से बनाना है इसको, गले से जैकेट को, और इतनी इतनी डबल क्रोशिया डालनी है। देखिए अब मैं स्लीव्स में 14 डबल क्रोशिया डाल रही हूँ। देखिए स्लीव्स में मैंने अब ये 14 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब मैं यहाँ पर 1 की चेन लूँगी और फिर डबल क्रोशिया डालूँगी। देखिए इस तरह से ये मैंने we stitch डाल दिया है यहाँ पर भी। देखिए ये मैंने जाली डाल दी है। अब मैं बैक में 22 डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए बैक में अब मैंने ये 22 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब मैं 1 की चेन बनाऊंगी और फिर अगले में डबल क्रोशिया डालूंगी, सिंगल डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से ये we stitch डल गया है। अब मैं स्लीव्स में 14 डालूंगी, 14 डबल क्रोशिया।
देखिए अब मैंने इस स्लीव्स में 14 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब मैं फिर 1 की चेन बुनूंगी और नीचे ये डबल क्रोशिया डालूंगी, सिंगल डबल क्रोशिया। देखिए मैंने ये सिंगल डबल क्रोशिया डाल दी है, ये we stitch बन गया है। अब मैं फ्रंट में 11 डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए ये मैंने 11 डबल क्रोशिया अब डाल दिए हैं फ्रंट में। देखिए ये फर्स्ट रो अब बन गई है जैकेट की। अब मैं सेकंड रो बनाती हूँ। सेकंड रो बनाने के लिए सबसे पहले मैं 3 की चेन बनाऊंगी। 1 2 3, 3 की चेन बनाने के बाद डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए इस तरह से मैं ये डबल क्रोशिया डाल रही हूँ।
देखिए अब इसमें जाली में मैं बी स्टिच में डबल क्रोशिया डालूंगी, सिंगल डबल क्रोशिया। देखिए मैंने ये सिंगल डबल क्रोशिया डाल दी है। अब मैं फिर 1 की चेन लूँगी और फिर ही इसमें ही सिंगल डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए इस तरह से इसमें मैंने 2 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं 1 की चेन लेकर। फिर अगले में सिंगल क्रोशिया लेनी है डबल, और फिर इसी तरह से ही ये डबल क्रोशिया बुननी है। देखिए जितनी जगह मैंने ये जालियाँ डाली हैं, बी स्टिच डाले हैं, वहाँ पर 2 ही डबल क्रोशिया डालने हैं 1 की चैन लेकर। देखिए यहाँ भी 2 डबल क्रोशिया डालने हैं 1 की चैन लेकर, और इधर भी और इधर भी। देखिए अब ये दूसरा भी स्टिच आ गया है और यहाँ पर भी मैं 2 डबल क्रोशिया डालूंगी और बीच में 1 की चैन। देखिए पहले मैं 1 डबल क्रोशिया डालूंगी। देखिए मैंने ये 1 डबल क्रोशिया डाल दी है और फिर अब 1 की चैन लेने के बाद फिर दूसरी डबल क्रोशिया डालूंगी। तो ये हो गए 2 डबल क्रोशिया और 1 की चैन। देखिए इस तरह से ये भी स्टिच में। फिर अगले में डबल क्रोशिया डालकर बुनना है। इसी तरह से ही ये पूरी रो बुननी है और आगे को इसी तरह से ये बढ़ता चला जाएगा। देखिए अब मैंने ये इतना बड़ा बना लिया है। इसमें मैंने 12 लाइन डाली हैं, 12। अब देखिए इसकी चौड़ाई हो गई है। आपको इसकी चोली की चौड़ाई बताती हूँ जैकेट की।
ये 26 सेंटीमीटर हो गई है इसकी, 26 सेंटीमीटर। और यहाँ से मुड्डे की लंबाई है 15 सेंटीमीटर। 15 इधर से हो गई और 26 आगे से हो गई। ये इतना रखना है जैकेट का। अब इसमें दूसरी ऊन लगाती हूँ मैं, ये वाली। देखिए अब इस कलर से मैं इसमें डिज़ाइन डालती हूँ नीचे जैकेट में। सबसे पहले मैं ये 3 की चेन बनाती हूँ, 2 और ये 3। मैंने ये 3 की चेन बना ली है। अब इसमें मैं ये 2 का गैप देने के बाद 3 डबल क्रोशिया डालूंगी, 2 और ये 3। फिर अगले में भी ऐसे ही डालना है, 1 चेन और 3 डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से मैं ये डाल रही हूँ। मैंने बीच में ये 3 का गैप दिया है, 3 डबल क्रोशिया का, फिर 1 चेन और फिर ये 3 डबल क्रोशिया, फिर 1 चेन और फिर 3 डबल क्रोशिया। इसी तरह से ही ये पूरी लाइन बनानी है। देखिए अब मैं ये स्लीव्स जोड़ती हूँ। इस तरह से बराबर रख के इसको जोड़ना है। ये जो मैंने भी स्टिच बनाए हैं इसमें डालकर जोड़ना है दोनों को।
देखिए मैंने ये क्रोशिया निकाल कर फिर मैंने ये सिंगल क्रोशिया बुनी इस तरह से। देखिए इस तरह से ये स्लीव्स जुड़ गई है। देखिए फिर अगले में डबल क्रोशिया डालकर बुनना है, 3 डबल क्रोशिया, 1 2 और ये 3, फिर 1 चेन और फिर 3 का गैप देने के बाद 3 डबल क्रोशिया। देखिए मैं इस तरह से बना रही हूँ ये डिज़ाइन। अभी यहाँ तक मैं ऐसे ही बुनूंगी। देखिए मैंने अभी यहाँ तक बुन लिया है ये। अब मैं ये दूसरी स्लीव जोड़ूंगी, इसको भी मैं ऐसे ही जोड़ूंगी जैसे मैंने पहली वाली जोड़ी है। देखिए दोनों को मिलाकर इस तरह से मिलाकर दोनों को जोड़ना है सिंगल क्रोशिया लेते हुए। देखिए मैंने ये अब स्लीव्स को जोड़ दिया है। देखिए इस तरह से आ गई है ये स्लीव्स। अब फिर अगले में मैं 3 डबल क्रोशिया बुनूंगी, 1 चेन और फिर 3 का गैप देने के बाद फिर डबल क्रोशिया। देखिए ये भी मैं यहाँ तक बुनूंगी इसी तरह से ही। अब लास्ट में मैं इधर से सिंगल डबल क्रोशिया बुनूंगी। देखिए इस तरह से, किस तरह से ये पूरी लाइन मैंने अब कंप्लीट कर ली है। देखिए ये स्लीव्स भी आ गई हैं और ये नीचे से मैं बना भी रही हूँ। देखिए अब इसमें मैं एक लाइन और बनाऊंगी ब्लैक से, 3 की चेन बनाऊंगी और 3 की चेन बनाने के बाद मैं इसमें डबल क्रोशिया डालूंगी।
देखिए मैंने ये 3 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। फिर अगले में भी ऐसे ही डालूंगी 3 डबल क्रोशिया, 1 2 और ये 3। देखिए इस तरह से। फिर अगले में भी 3 डबल क्रोशिया डालना है। पूरी लाइन इसी तरह से ही बनानी है। जैसे मैंने ये पहली लाइन बनाई है वैसी ये दूसरी बनेगी। 3 डबल क्रोशिया ही बुनना है। देखिए इसी तरह से ही बनानी है ये। इसमें मैं सिंगल डबल क्रोशिया डाल रही हूँ। देखिए इस तरह से। अब ये दूसरी लाइन भी मैंने कंप्लीट कर ली है। देखिए इस तरह से आ गई है दूसरी लाइन भी। अब इसमें मैं ब्लू कलर से बुनती हूँ। सबसे पहले मैं ये 3 की चेन बनाऊंगी, 1 2 3। 3 की चेन बनाने के बाद फिर मैं इसमें ही डबल क्रोशिया डालूंगी, 3 डबल क्रोशिया। देखिए मैंने ये 3 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। फिर अगले में भी 3 डबल क्रोशिया डालूंगी, फिर अगले में भी 3 डबल क्रोशिया। देखिए इसी तरह से ही ये पूरी लाइन बनानी है 3 डबल क्रोशिया के साथ।
अब फिर मैं 3 की चेन लूँगी और 3 डबल क्रोशिया डालूँगी। देखिए इस तरह से आ रहा है ये डिज़ाइन। अब मैं फिर ये ब्लू कलर की 2 लाइन बनाऊंगी, फिर मैं ब्लैक कलर की बनाऊंगी। इसी तरह से ये नीचे को बनेगा। देखिए इस तरह से आएगी ये जैकेट बनती हुई। इसमें 3 डबल क्रोशिया ही डालने हैं। देखिए जैकेट को मैंने अब इतना बना लिया है, देखिए इस तरह से। अब मैं ये नीचे की लाइन कंप्लीट कर रही हूँ ब्लैक से। मैंने इसमें 3 डबल क्रोशिया डाले हैं, 2 और ये 3। फिर अगले में भी इसी तरह से डालना है डबल क्रोशिया को। फिर मैं इसमें सिंगल डबल क्रोशिया डालूंगी लास्ट में। अब ये नीचे से जैकेट कंप्लीट हो गई है। अब इसको मैं आगे नहीं बुनूंगी। देखिए ये जैकेट इस तरह से आ गई है बनकर। अब मैंने ये नीचे से नहीं बनाऊंगी इसको जैकेट को। थर्ड लाइन में मैंने 6 डबल क्रोशिया बनाए हैं। देखिए मैं आपको बताती हूँ इस तरह से मैंने देखिए मैंने 3 डबल क्रोशिया डालने की जगह मैंने यहाँ पर 6 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। इस तरह से 1 2 3 4 5 और ये 6, मैंने ये 6 जगह डाले हैं। सिर्फ एक ही लाइन में बढ़ाना है और इन 2 लाइन में नहीं बढ़ाना है। ये टोटल 5 लाइन है तो 4 लाइन में नहीं बढ़ाना है, 5 लाइन में बीच की लाइन में आपको ये डबल क्रोशिया बढ़ाना है। इस तरह से ही ये जैकेट बनकर आ जाएगी। अब मैं इसका बॉर्डर बनाऊंगी और इसमें जैकेट में बटन लगाऊंगी। देखिए अब नीचे से बॉर्डर मैं ब्लू कलर से ही बनाऊंगी।
सबसे पहले मैं ये 3 की चेन लूँगी, 1 2 3। 3 की चेन लेने के बाद मैं डबल क्रोशिया डालूँगी, 1 और एक ये 2। मैंने इसमें ये 2 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। फिर अगले में इस तरह से ये 3 डबल क्रोशिया के बीच में डालना है सिंगल क्रोशिया और इस तरह से बुनना है। देखिए इस तरह से ये बॉर्डर आ जाएगा बनकर। फिर 2 की चेन और फिर डबल क्रोशिया। फिर अगले में इस तरह से ही सिंगल डबल क्रोशिया लेकर बुनना है और फिर 2 की चेन और फिर डबल क्रोशिया। 2 डबल क्रोशिया डाली है मैंने। फिर सिंगल क्रोशिया से बुनना है और फिर 2 की चेन और फिर 2 डबल क्रोशिया, 1 डबल क्रोशिया, फिर ये हो गई 2 डबल क्रोशिया। देखिए इसी तरह से ही ये पूरा बॉर्डर बनाना है। देखिए नीचे से मैं ब्लू से बनाऊंगी और यहाँ से मैं ब्लैक से बनाऊंगी। देखिए इस तरह से मैंने नीचे का ये बॉर्डर बना दिया है। ये इस तरह से आया है नीचे का बॉर्डर बनकर। अभी यहाँ पर भी मैं बॉर्डर बनाऊंगी। देखिए अब मैं ये ब्लैक से बनाऊंगी यहाँ पर दोनों साइडों में और स्लीव्स में। सबसे पहले मैं ये 3 की चेन बनाऊंगी। देखिए मैंने ये 3 की चेन बना ली है और फिर मैं 2 डबल क्रोशिया डालूंगी, 1 और एक ये 2। देखिए मैंने ये 2 डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। 2 डबल क्रोशिया डालने के बाद फिर अगले में सिंगल डबल क्रोशिया डालूंगी इस तरह से, देखिए, और फिर 2 की चेन और फिर 2 डबल क्रोशिया। जैसे मैंने ये नीचे बनाया है बॉर्डर वैसे ही मैं इधर साइड में बनाऊंगी आगे। देखिए इस तरह से ही 2 की चेन और फिर 2 डबल क्रोशिया।
देखिए बॉर्डर मैं इस तरह से बना रही हूँ, ये सिंगल क्रोशिया और फिर 2 की चेन और फिर 2 डबल क्रोशिया। पूरा बॉर्डर इसी तरह से ही बनाना है। देखिए इस तरह से आ रहा है ये बॉर्डर। देखिए ये बॉर्डर इस तरह से आ रहा है बनता हुआ। फिर 2 की चेन और 2 डबल क्रोशिया। देखिए ये मैंने बॉर्डर अब बना दिया है। अब ये बॉर्डर कंप्लीट हो गया है, नीचे से भी और आगे से भी। देखिए अब मैं ये स्लीव्स में बनाऊंगी बॉर्डर। देखिए ये ब्लैक से ही बनाऊंगी। सबसे पहले मैं 3 की चेन बनाऊंगी और फिर 2 डबल क्रोशिया डालूंगी, 1 और एक ये 2। देखिए इस तरह से मैंने ये बना रही हूँ मैं इस तरह से। फिर 2 की चेन और फिर 2 डबल क्रोशिया। जैसे मैंने ये आगे बॉर्डर बनाया था वैसे ही मैं इसको बना रही हूँ। देखिए इस तरह से 2 की चेन और फिर 2 डबल क्रोशिया।
देखिए ये बॉर्डर इस तरह से आएगा। देखिए अब मैंने ये स्लीव्स का बॉर्डर भी अब कंप्लीट कर लिया है। देखिए ये स्लीव्स का बॉर्डर अब इस तरह से आ गया है बनकर। देखिए अब मैं इधर का भी बनाऊंगी इसी तरह से जैसे मैंने ये बनाया है। देखिए अब मैं ये दूसरा भी बनाती हूँ। सबसे पहले मैं ये 3 की चेन बनाऊंगी और फिर 2 डबल क्रोशिया डालूंगी, 1 और एक ये 2, फिर 1 2 की चेन और फिर 2 डबल क्रोशिया। इसी तरह से ही ये पूरा बॉर्डर बनाना है, 2 की चेन और 2 डबल क्रोशिया। देखिए अब ये मैंने ये बॉर्डर कंप्लीट कर लिया है। देखिए इस तरह से अब बनकर ये बॉर्डर आ गया है, स्लीव्स का भी और आगे गले का और यहाँ पर भी। अब मैं यहाँ पर बटन लगाऊंगी और डोरी डालूंगी। देखिए डोरी डालने से पहले अब मैं इसमें बटन लगाती हूँ सबसे पहले। देखिए अब मैं ये जैकेट में बटन लगाती हूँ।
देखिए इसी तरह से ही ये बटन लगाने हैं। देखिए मैंने ये अब पहला बटन लगा दिया है। अब इसमें मैं डोरी डालती हूँ। देखिए अब मैं डोरी बनाती हूँ। डोरी बनाने के लिए मैं ये 2 धागे लिए हैं मैंने ये। देखिए इस तरह से मैं अब डोरी बनाती हूँ। चेन बनानी है। देखिए इस तरह से चेन बनानी है ये, और चेन बनाने से ही ये डोरी बन जाएगी। देखिए इस तरह से ही। देखिए पूरी चेन इसी तरह से बनानी है, पूरी डोरी। देखिए अब मैंने इसमें ये जैकेट में बटन भी लगा दिए हैं और ये डोरी भी बांध दी है। देखिए अब इसमें मैं पॉम पॉम बांधूंगी। देखिए अब मैं ये इसमें लगाने के लिए पॉम पॉम बनाती हूँ। देखिए अब मैंने ये दोनों पॉम पॉम बना लिए हैं। अब मैं इसमें डोरी में बांध देती हूँ। देखिए इस तरह से बांधना है इसको।
देखिए इनको इस तरह से बांधना है। देखिए मैंने इसको अब बांध दिया है। जो एक्स्ट्रा धागे हैं उनको हम इस तरह से कट कर देंगे। देखिए ये मैंने अब कट कर दिया है। दूसरा भी मैं इसी तरह से ही बांधूंगी। अब ये डोरी भी बंध गई है और ये जैकेट भी कंप्लीट हो गई है। देखिए ये जैकेट बहुत ही सुंदर लग रही है। पॉम पॉम भी मैंने बांध दिए हैं और बटन भी लगा दिए हैं। देखिए इस तरह से ये बनकर आई है। अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें। Thank you.